नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
हाल ही में Supreme Court ने चुनावी बॉन्ड को असंवैधानिक करार दिया है। इस मामले की सुनवाई भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने किया। इसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ justice Sanjiv Khanna, justice C R Gavai, justice Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा शामिल है। चुनावी बॉन्ड पर कांग्रेस नेता जया ठाकुर, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी और NGO association for democratic reforms समेत चार लोगों ने याचिकाएँ दाखिल की। याचिकाकर्ताओं का कहना था कि चुनावी बॉन्ड राजनीतिक दलों को दी गई फंडिंग की पारदर्शिता को प्रभावित करता है। ये सूचना के अधिकार का भी उल्लंघन करता है। चुनावी बॉन्ड पंजीकृत राजनीतिक दलों को चंदा देने के लिए एक वित्तीय साधन है। इसे विशेष रूप से राजनीतिक दलों को योगदान देने के लिए डिजाइन किया गया था। चुनावी बॉन्ड की घोषणा पहली बार 2017 के बजट सत्र में की गई थी। इसे बाद में जनवरी 2018 में वित्त अधिनियम 2017, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ और कंपनी अधिनियम 2013 में संशोधन के माध्यम से राजनीतिक फंडिंग के स्रोत के रूप में अधिसूचित किया गया था। चुनावी बॉन्ड भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और इसकी नामित शाखाओं द्वारा जारी किए जाते हैं और हजार रुपए, दस हजार रुपए, एक लाख रुपए, दस लाख रुपए और एक करोड़ रुपए के कई मूल वर्ग में बेचे जाते हैं। दानकर्ता चाहे व्यक्ति हो या कंपनियाँ इन बॉन्ड को खरीद सकती है और दानदाताओं की पहचान बैंक और प्राप्तकर्ता राजनीतिक दलों दोनों के लिए गोपनीय रहती है। इसके द्वारा खरीदे जाने वाले चुनावी बॉन्ड की संख्या की भी कोई सीमा नहीं थी। चुनावी बॉन्ड के माध्यम से धन प्राप्त करने की पात्रता केवल लोक प्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उन्नीस ए के तहत पंजीकृत राजनीतिक दल और जिन्होंने लोकसभा या राज्य विधानसभा के पिछले चुनाव में डाले गए वोटों का एक प्रतिशत से कम वोट हासिल नहीं किया है तो वह चुनावी बॉन्ड हासिल करने के पात्र है तथा साथ ही राजनीतिक दलों को चुनाव आयोग को भी बताना होगा कि उन्हें कितने धन चुनावी बॉन्ड के माध्यम से मिला है। चुनावी बॉन्ड जारी होने की तारीख से पंद्रह दिनों तक के लिए वैध होता है और बैंक इस पर ब्याज भी नहीं देती है। यदि कोई राजनीतिक दल इस समय सीमा के अंदर बॉन्ड का भुगतान नहीं कर पाता है तो ये बॉन्ड का भुगतान प्रधानमंत्री वेलफेयर फंड में चला जाता है। चुनावी बॉन्ड में बहुत सी खामियाँ थी, जैसे चुनावी बॉन्ड राजनीतिक दलों को दी जाने वाली दान राशि है जो दानदाताओं और प्राप्तकर्ताओं की पहचान को गुमनाम रखती है, जो जानने का अधिकार अर्थात सूचना के अधिकार से समझौता कर सकते हैं, जो संविधान के अनुच्छेद 19 का हनन होगा तथा दानदाताओं के डेटा तक सरकारी पहुँच के चलते गुमनामी से समझौता किया जा सकता है। इसका तात्पर्य यह है कि सत्ता में मौजूद सरकार इस जानकारी का लाभ उठा सकती है जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव को बाधित कर सकता है तथा इसके अतिरिक्त घोर पूंजीवाद और काले धन का उपयोग का खतरा भी हो सकता है। इन्हीं समस्याओं को ध्यान में रखकर Supreme Court ने चुनावी बॉन्ड योजना को रद्द कर दिया है और शीर्ष अदालत ने याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए कहा कि काले धन पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से सूचना के अधिकार का उल्लंघन उचित नहीं है। चुनावी बॉन्ड योजना सूचना के अधिकार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लंघन है। राजनीतिक दलों के द्वारा फंडिंग की जानकारी उजागर न करना मूल उद्देश्य के विपरीत है।
ऐसा वक्तव्य देते हुए कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड को तुरंत रोकने का आदेश दिया है। साथ ही अदालत ने निर्देश जारी कर कहा है कि एसबीआई चुनावी बॉन्ड के माध्यम से अब तक किए गए योगदान के सभी विवरण को 31 मार्च तक चुनाव आयोग को दे तथा साथ ही कोर्ट ने चुनाव आयोग को निर्देश दिया कि वह 13 अप्रैल तक अपने वेबसाइट पर एसबीआई द्वारा दी गई जानकारी को साझा करे।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension. Shift go packers and movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.